नमस्कार आप सबी का बहुत बहुत स्वागत आज का विश्य है बीच की दोनों उंगलियां शनी उंगली और सुर्य उंगली उनका हातेली से जुड़ाओ थोड़ा उपर से हो मतलब वो हाई सैट हो हातेली पर एक कर्म में ना हो कर्म में होना शुप होता है एक आर्च फिंगर सेटिक मनती है लेकिन अगर यह हाई सैट हो तो एक टैंट शेप्ड फिंगर सेटिक मनती है यह एक विशेश इशारा करती है अशुपता का किसी हानी का बहुत बड़ी हानी क्या होता है देखिए ये वाली उंगली इस्षनी की उंगली क्या दिखाती है भाग्य धना और ये जो उंगली है अनामिका सुझे की उंगली ये क्या दिखाती है यश मान सम्मान सफलता तो जब ये उंगलिया थोड़ी हाई सेट हो जाएं एक टैंट शेप्ड फिंगर सेटिंग बनाएं मतलब लिटल फिंगर और इंडेक्स फिंगर के मकाबले थोड़ा हाई सेट हो तो ऐसे जातक अकसर ओवर कॉंफिडेंट हो जाते हैं या कहें बहुत फार साइटिड नहीं पुर्णीने लेते हैं अपने शंता के नुसार लेकिन शायद और कॉंविडेंस में या कहें कि ऐसा हो रही है कि वो अपने तरिके से एक सही डिजन लेते हैं लेकिन या भागे काम करता है कि उनका निर्णे जो बिलिया गया वह आगे चलकर बड़ा फैटल घातक साबित होता है उनके पूरे जीवन को परवावित करता है अशुकता से अब जातक के पास कोई option है ही नहीं बस regret करेगा पच्टाएगा और सोचता रहेगा कि काश उसने उस समय ऐसा निर्णे ना लिया होता जो निर्णे लिया गया उससे ना तो सफलता मिली ना यश मान में व्रदी हुई ना ही लाब हुआ धन लाब हुआ उल्टे अप यश हो सकता है धन की हानी हो जकती है लेकिन अब पच्टाएग क्या हो तो जब चड़िया चुक गई के अब पच्टा आने के अलाबा कोई रास्ता नहीं बच्टा जातक योग्य है समझदार है फिर भी ऐसा निर्णे हो जाता है जो बाद में बड़ा ही नुकसांदे साबित होता है तो ऐसा अगर हमारी दोनों बीच की उंगलिया हाय सेट हो जाएं तो यह अच्छा संकेत नहीं दिखा रहा है कि जातक ने अपने जीवन में कुछ ऐसे निर्णे लिये हैं जो बाद में बड़े हानिकारक साबित होते हैं जाता किवल पस्त आता रह जाता है बस तो यह कुछ छोड़ा तत्य था हाय सेटिंग के बारे में आशक करता हूं आपका ग्यानचर जरूर करेगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू शुक्रिया